आप सभी लोग देखते होंगे कि 2015 से दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस के रूप में 21 जून को मनाया जाता है। और याद रखिए, अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, वो चाहे UPSC हो या स्टेट PCS हो या और भी आप देखते हैं कि सेंट्रल लेवल पर भी तमाम एग्जाम होते रहते हैं, राज्य स्तर पर भी आपने देखा होगा तमाम एग्जाम होते हैं, तो उन उनमें आप देखेंगे क्वेश्चंस पूछा जाता है। और इसका इतिहास याद रखा करिएगा, करंट से रिलेटेड कोई जानकारी है उसके बारे में भी याद रखा करिएगा, ठीक है। और आज की इस क्लास में हम लोग बहुत ही विस्तार से योगा के बारे में बात करने वाले हैं। और आज के समय में आप देखिए, कई लोग तो ये भी कह देते हैं कि बाबा रामदेव के द्वारा इसका आविष्कार किया गया है। ऐसा नहीं है। आप सभी जानते हैं कि हजारों साल का इतिहास रहा है इसका। हजारों साल पहले से आप देखिए योगा योग लोग करते थे, योग साधना। लेकिन हाँ, लोगों में अगर प्रचलित करने की बात हो, हर व्यक्ति तक पहुंचाने की बात हो, तो आपने देखा है बाबा रामदेव ने काफ़ी अच्छे प्रोत्साहित किया इसमें। और आप देखिए उनने अपना बिजनेस की तरह मॉडल पेश किया, तो इसलिए आप देख रहे हैं कि दुनिया भर में उनका भी व्यापार बढ़ रहा है और लोगों के सामने आ रहे हैं। तो इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। पहले एक बार आप अपने प्यारी पृथ्वी को देख लीजिए, इसमें हमारे प्यारे भारत को देख लीजिए। देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी, इसमें एशिया में हमारा प्यारा भारत। अपने पड़ोसियों को देखें तो श्रीलंका, म्यांमार, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, चाइना, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, पूरी दुनिया में ये मनाया जाता है, ठीक है। और योगा नुकसान थोड़ी करता है, ये तो फायदा करता है। तो अगर मनाएंगे तो क्या नुकसान होने वाला है। हर साल 21 जून को दुनिया भर में विश्व योग दिवस के रूप में मनाते हैं। योग एक प्राचीन शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक अभ्यास है और जिसकी उत्पत्ति भारत में हुई थी। योग शब्द संस्कृत से निकला हुआ है और इसका अर्थ होता है शरीर और चेतना के मिलन का प्रतीक जोड़ना जुड़ना। इस दिन का उद्देश्य आध्यात्मिक और शारीरिक अभ्यास के लाभों के बारे में जागरूकता जागरूकता फैलाना है। आप लोगों ने देखा होगा कि हमारे जो महर्षि ऋषि हुआ करते थे वो भी तो आप देखते हैं योग साधना करते थे। भारत की सार्वभौमिक अपील को स्वीकार करते हुए 11 दिसंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र ने संयुक्त राष्ट्र ने संकल्प उनहत्तर एक सौ इकतीस द्वारा 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी। तो इसके बारे में जरूर याद रखिएगा। और आपको बता दूं, ये यहाँ यूएन की बात हुई है, यूनाइटेड नेशंस की, संयुक्त राष्ट्र की, तो इसके बारे में याद रखिए कि इसकी स्थापना कब हुई थी। तो इसकी स्थापना यूएन की कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1995 में। इसका हेडक्वार्टर माफ करिए, 24 अक्टूबर 1945 है। 24 अक्टूबर 1945 में यूएन की स्थापना हुई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ को देखने को मिलेगा? न्यूयॉर्क में देखने को मिलेगा, यूएसए में। और इसमें एक सौ तिरानवे आपके मेंबर देश शामिल हैं और दो ऑब्जर्वर देश शामिल हैं इसमें। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की शुरुआत और किसने की थी? तो जैसा कि आपको बताया कि 14 सितंबर 2000 27 सितंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा में अपने भाषण के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने योग दिवस के अवसर के लिए अपना सुझाव रखा था। भारत द्वारा प्रस्तावित मसौदा प्रस्ताव को तब रिकॉर्ड 177 देश सदस्य देशों ने समर्थन दिया था और जिसके बाद 21 जून 2015 को दुनिया भर में पहला अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया गया था। और 21 जून 2015 को प्रधानमंत्री मोदी और दुनिया भर के कई अन्य हाई प्रोफाइल राजनीतिक हस्तियां सहित लगभग 36,000 लोगों ने नई दिल्ली में, कहा नई दिल्ली में जो हमारी राजधानी है, 35 मिनट के लिए 21 आसन योगासन किए, जो पहला अंतर्राष्ट्रीय योग था। तब से दुनिया भर में दिन और दिन और दिन मनाया, ये योगा दिन मनाया जा रहा है। ये थीम आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण हो सकती है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम देखें, 2015 में सद्भाव और शांति के लिए योग थीम रखी गई थी, विषय रखा गया था। 2016 में आप देखेंगे सतत विकास लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए योग। 2017 में आप देखेंगे स्वास्थ्य के लिए योग। और 2018 में थीम थी शांति के लिए योग। 2019 में थीम थी दिल के लिए योग। और 2020 में इसकी थीम क्या रखी गई थी? घर पर योग और परिवार के साथ योग। और आप देखें 2021 में मानव तंदुरुस्ती और कल्याण के लिए योगा या योग। और 2022 की अगर हम लोग थीम की बात करें तो मानवता के लिए योग। किसके लिए? मानवता के लिए योग। तो इसके बारे में जरूर याद रखिएगा। और योगा फॉर एक तरह से ह्यूमैनिटी इस बार की थीम रखी गई है। दुनिया भर में लोगों ने स्वस्थ और तारोताजा रहने और महामारी के दौरान सामाजिक अलगाव और अवसाद से लड़ने के लिए योग को अपनाया। और संगरोध अलगाव में कोविड नाइन्टीन रोगियों के मनोसामाजिक देख, देखभाल पुनर्वास में भी योग महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है, क्योंकि आपने देखा है कोरोना महामारी ने लोगों पर कितना असर डाला है और यह है उनके डर और चिंता को दूर करने में विशेष सहायक है। और मानव पीड़ा के अलावा कोविड नाइन्टीन महामारी ने दुनिया भर के देशों, देशों के आर्थिक और विकासात्मक मॉडल की कई प्रमुख कमजोरियों को भी उजागर किया है। भविष्य की समृद्धि की मांग के सदस्य राज्य अलग तरह से पुनर्निर्माण करें, क्योंकि कोविड नाइन्टीन महामारी से उभरते हैं। और योग का सार संतुलन, न केवल शरीर में भीतर या मन और शरीर के बीच संतुलन, बल्कि दुनिया के साथ मानवीय संबंधों में भी संतुलन। योग माइंडफुलनेस, मॉडरेशन, अनुशासन और दृढ़ता के मूल्यों पर जोर देता है। आप 10 दिन करके देखिए, फिर देखिए इसके फायदे।
जब समुदाय और समाज पर लागू किया जाता है तो लो योग स्थायी जीवन का मार्ग प्रदान करता है। पृथ्वी ग्रह के सामंजस्य में एक स्थायी जीवन शैली को बढ़ावा देने के लिए मानवता की सामूहिक खोज में योग एक महत्वपूर्ण साधन हो सकता है। और इसी भावना को ध्यान में रखते हुए इस वर्ष की योग दिवस समारोह का विश्व मानवता के लिए योग रखा गया है। योग क्या है और इसका महत्व क्या है? तो आप सभी जानते हैं कि योग या योगा एक प्राचीन शारीरिक और मानसिक और आप देखेंगे कि आध्यात्मिक अभ्यास है जिसकी उत्पत्ति भारत में हुई थी। योग शब्द जैसा कि आपको बताया कि संस्कृत से निकला हुआ है और इसका अर्थ होता है शरीर और चेतना के मिलन का प्रतीक। और आज यह दुनिया भर में विभिन्न रूपों में प्रचलित है, लोकप्रियता में लगातार बढ़ रही है इसकी, और इसकी सार्वभौमिक अपील को स्वीकार करते हुए यूएन ने भी इसे मान्यता दी। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का उद्देश्य दुनिया भर में योग का अभ्यास करने के कई लाभों के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की स्थापना करने वाले प्रस्ताव का मसौदा भारत द्वारा प्रस्तावित किया गया था और सभी अधिकतर देश साथ देखिए के समर्थन में आए थे। और सबसे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महासभा के उनहत्तरवें सत्र के उद्घाटन के दौरान अपने संबोधन में पेश किया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि योग हमारी प्राचीन परंपरा से एक अमूल्य उपहार है। योग मन और शरीर, विचार और क्रिया की एकता का प्रतीक है और एक समग्र दृष्टिकोण हमारे स्वास्थ्य और हमारी भलाई के लिए मूल्यवान है। यह केवल व्यायाम के बारे में नहीं है, यह अपने आप आप में दुनिया और प्रकृति के साथ एकता की इस भावना को खोजने का है, तरीका है। प्रस्ताव में आप देखेंगे व्यक्तियों और आबादी के स्वस्थ विकल्प बनाने और अच्छे स्वास्थ्य को बढ़ावा देने वाली जीवन शैली के पैटर्न का पालन करने के महत्व को नोट किया गया। और इस संबंध में विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ, इसके बारे में भी जान लीजिए। इस तरह के जो संगठन हैं इनके बारे में आप लोग सामान्य जानकारी जरूर रखा करिएगा, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आप देखेंगे कि 7 अप्रैल 1948 में इसकी स्थापना हुई थी, W H O World Health Organization की। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय देखने को मिल जाएगा। और डब्ल्यू एच ओ ने अपने सदस्य राज्यों राष्ट्रों से अपने नागरिकों को शारीरिक निष्क्रियता को कम करने में मदद करने का भी आग्रह किया। दुनिया भर में मृत्यु के शीर्ष 10 प्रमुख कारणों में से एक है गैर और गैर संचारी रोगों के लिए एक प्रमुख जोखिम कारक है, जैसे हृदय रोग, कैंसर और मधुमेह। लेकिन योग शारीरिक गतिविधि से कहीं बढ़कर, और इसमें आप देखेंगे कि सबसे प्रसिद्ध चिकित्सकों में से एक स्वर्गीय बी के एस अयंगर के शब्दों में, योग दिन प्रतिदिन के जीवन में एक संतुलित दृष्टिकोण बनाए रखने के तरीकों की खेती करता है और किसी के कार्यों के प्रदर्शन में कौशल का समर्थन भी करता है। क्या कहता है? समर्थन भी कहता है। भारत में योग की भूमिका की बात करें, किसमें? भारत में।
तो आप देखेंगे कि भारत में संतों, आध्यात्मिक और नेताओं और चिकित्सकों की पौराणिक भूमि सदस्यों से पश्चिम के लिए प्रकाश कर रही है और यह अपनी जबरदस्त सांस्कृतिक शक्ति के लिए जाना जाता है और जिसमें हजारों वर्षों से दुनिया भर गहरा प्रभाव बनाए रखा है। और भारत की संस्कृति की समृद्धि असंख्य पर, परंपराओं, भाषाओं, विश्वासों और रीति रिवाजों में प्रकट होती है, जो इस धन और गहराई दोनों देते हैं। और इस अद्वैत भूमि के लोग जीवन शक्ति यानी कि भारत भूमि के जीवन शक्ति और सकारात्मक ऊर्जा की भावना का संचार करते हैं, जो जीवन का सार बताते हैं। और यज्ञ भी आप देखेंगे कि पश्चिम से पश्चिम ने औपनिवेशिक शासन के माध्यम से अपना प्रभाव डाला। भारत के लोग अभी भी अपनी समृद्ध संस्कृति और विरासत पर कायम है, जिस पर आश्चर्य की बात है। और आप देखिए अभी भी हम लोग अपनी पुरानी संस्कृति से जीते ना, और अधिकतर अगर आप लोग एस टी एस सी वाले क्षेत्र में ना जाए ना, जनजातियों वाले क्षेत्र में, तो अभी भी देखने को मिलेगी कि वो अगर किसी ने अपनी संस्कृति को बचा के रखा हुआ है तो वही लोग हैं। और आप देखेंगे योग विद्या के अनुसार आदि योगी, पहले योगी ने योग के विज्ञान को पौराणिक सप्त ऋषियों, सात ऋषियों तक पहुंचाया। उन्होंने 112 तरीकों को विस्तृत किया और समझाया जिसके माध्यम से नश्वर प्राणी अपने सीमाओं को पार कर सकते हैं और अपनी अंतिम क्षमता को प्राप्त कर सकते हैं। इन सात प्रबुद्ध संतों द्वारा आदि योगी के प्रसाद को दुनिया के विभिन्न हिस्सों में ले जाया गया। और आप देखेंगे कि अगस्त भारतीय उपमहाद्वीप में यात्रा करने वाले ऋषि न केवल एक विचारधारा के रूप में बल्कि जीवन के एक तरीके रूप में तरीके के रूप में व्यवहारिक जीवन में आध्यात्मिक प्रक्रिया को शामिल करने के मामले में सबसे प्रभावी थे। और यह उनकी शिक्षा और दर्शन है जिसमें भारतीय संस्कृति को मुख्य यौगिक जीवन शैली के इर्द गिर्द तैयार किया गया है। और हालांकि एक अन्य किंवदंती महर्षि पतंजलि के जन्म तक विविध और जटिल यौगिक ज्ञान को योग सूत्र के रूप में ज्ञात एक निश्चित प्रारूप में आत्मसात नहीं किया गया था। हजार सिर वाले नाग राजा अनंत के अवतार माने जाने वाले और उन्हें मानव शरीर, मानव मन और मानव चेतना की गहरी समझ का आशीर्वाद प्राप्त था। योग के आवश्यक दर्शन और तकनीक का उनका संक्षिप्त संस्कृत प्रतिपादन योग साहित्य की आधारशिला है। यह आज भी लोकप्रिय है और लगभग हर हर योग पाठ्य का हिस्सा है। और प्रत्येक नश्वर के भीतर रचनात्मक की एक चिंगारी है। इसे आत्मा, जीवन शक्ति या किसी भी नाम से पुकारा जा सकता है। और यही वह चिंगारी है जो मानव चेतना का आधार बनती है। और प्रत्येक व्यक्ति अपने आप में अद्वितीय है क्योंकि वह एक आध्यात्मिक कोर के चारों ओर घूमने वाली शक्तियों का भी एक विशेष समामेलन है। और योग हमें इस आध्यात्मिक केंद्रों को सर्वव्यापी ब्रह्मांडीय स्रोत से जोड़ने में मदद भी करता है। योग के चार मार्ग भक्ति योग, कर्म योग, ज्ञान योग और राजयोग है। हमें अपनी चेतना से अज्ञान के बादलों से दूर करने की अनुमति देता, देते हैं। ये चार योग पथ एक दूसरे से स्वतंत्र नहीं है, प्रत्येक योग पथ एक दूसरे से जटिल रूप से जुड़ा हुआ है। और जब हम भगवान के प्रति समर्पित होते हैं तो हम भक्ति योगी होते हैं। जब हम अपने सभी मनुष्यों के लिए खड़े होते हैं तो हम कर्म योगी होते हैं। जब हम स्वयं को योगाभ्यास में तल्लीन करते हैं तो हम राजयोगी होते हैं। क्या होते हैं? राजयोगी होते हैं। और जब हम जीवन के वास्तविक उद्देश्य का चिंतन करते हैं तो हम ज्ञान योगी होते हैं। जैसा कि आमतौर पर कहा जाता है कि सभी सड़कें रोम की ओर जाती हैं और इसलिए सभी रास्ते मोक्ष की ओर ले जाते हैं। शहरीकरण में वृद्धि और स्टार्टअप के उद्भव के साथ अधिकांश शहरों में तनावग्रस्त जीवन शैली दिन का क्रम बन चुकी है। आजकल आप देखिए हर किसी के चेहरे पर तनाव ही देखेगा, तनाव की जिंदगी जी रहा होगा। प्रकृति को कमजोर और शारीरिक मानसिक शांति पाने के लिए कम समय के साथ कई लोग नियमित रूप से योग को अपनाते हैं और यह मुख्य कारणों में से एक है क्योंकि भारत में योग योग वापसी पहले कभी नहीं हो रही है। और इसके अलावा योग तनावपूर्ण दिनचर्या से बचने के बारे में नहीं, बल्कि यह किसी उच्चतम क्षमता, अपने वास्तविक स्वयं के साथ एकजुट होने का तरीका है। और इस प्रकार शांत और दिमाग और सकारात्मक दृष्टिकोण के साथ जीवन का सामना करने के लिए सशक्त होना चाहिए। और योग शब्द संस्कृत की योज शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है जोड़ जोड़ना। योग इस प्रकार हमारे सच्चे रचनात्मक उच्च स्वयं और सार्वजनिक चेतना ईश्वर के साथ एकजुट होने का मार्ग है योगा। योग का उद्देश्य हमेशा एकीकृत करना रहा है और यही संतुलन की स्थिति बहाल करने के लिए योग केवल एक अकेला अभ्यास नहीं है, बल्कि मन की स्थिति या जीवन का एक तरीका भी है। एक योगी वह है जो स्रोत के साथ एकता में रहने की जागरूकता के साथ रहता है और कार्य करता है। तो यहाँ कुछ रमणीय योग रिट्रीट भी हैं जहाँ एकांत में समय बिताने के लिए जा सकते हैं आप लोग और अपने आ आप से और जीवन के प्रवाह से जोड़ने की इस प्राचीन कला को सीख सकते हैं। योग का बिहार स्कूल मुंगेर, गया के शांत वातावरण में बसा बिहार स्कूल ऑफ योग उत्तर उत्तरी भारत में एक मंत्रमुग्ध कर देने वाला योग रिट्रीट है, जो आप देखेंगे कि मोक्ष के दायरे में प्रवेश करने की अनुमति देता है एक तरह से। चलिए तो इसे भी देख लीजिए, यहाँ पढ़ते रहिए ऐसे। हिमालय अंगर योग केंद्र, योग केवल एक योगी के लिए आत्मज्ञान और स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए नहीं, बल्कि आम आदमी के लिए शांति और पूर्ण और खुश रहने के लिए वर्तमान वातावरण के अनुकूल होना एक जीवन शैली को अपनाता है जो सद्भाव लाता है। शायद यही विचारधारा को उन्नीस सौ चौरासी से हिमालयी योग केंद्र चला रही है। और प्रसिद्ध योग गुरु बी के एस अयंगर द्वारा स्थापित और अपने कठोर समर्पित अभी तक व्यवहारिक दृष्टिकोण के लिए जाना जाता है। तो यहाँ भी जा सकते हैं आप लोग।
आनंद इन द हिमालय उत्तरांचल, यदि आप शहरों की तनाव शैली से विराम लेने की सोच रहे हैं तो आप यहाँ भी जा सकते हैं। और आप देखेंगे हिमालय की तलहटी में स्थित इस पुरस्कार विजेता रिसोर्ट में जाएं और 4350 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। यह सुंदर साई जंगलों और नंद गंगा नदी घाटी के लुभावने दृश्य यहाँ आपको देखने को मिलेगा, शांति मिलेगी, घूमने जा सकते हैं। शिवानंद योग वेदांत धन्वंतरी आश्रम केरल, और ये केरल दक्षिण भारत की बात हो रही है तो यहाँ भी आप लोग जा सकते हैं। क्या कर सकते हैं, जा सकते हैं। ओशो मेडिसन रिसोर्ट, ये रिजॉर्ट कहाँ है, पुणे में। ये पहचान से जुड़ा यह विश्व प्रसिद्ध रिसोर्ट है। 1990 में एक प्रसिद्ध समकालीन आध्यात्मिक गुरु ओशो की मृत्यु के बाद से मानवता की सेवा कर रहा है। पुणे हवाई अड्डे से आप देखेंगे 7 किलोमीटर की दूरी पर है ये, यहाँ भी जा सकते हैं आप लोग। ईसा योग केंद्र कोयम्बटूर, तो यहाँ भी जा सकते हैं, ये तमिलनाडु में आपको देखने को मिलेगा, तो यहाँ भी जाएगा। यह है योगा का एक तरह से इतिहास, एक तरह से आप कहिए। अब आपके मन में ये भी आता रहता होगा कि सब कुछ तो बचा चुके हैं, लेकिन ये मनाया क्यों जाता है? तो यह देखिए, ऐसा माना जाता है कि 21 जून को उत्तरी गोलार्ध का 21 जून ही क्यों चुना गया है, समझ रहे हैं? 21 जून को उत्तरी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन होता है, जिसे लोग ग्रीष्म संक्रांति भी कहते हैं। और भारतीय परंपरा के मुताबिक ग्रीष्म संक्रांति के बाद सूर्य दक्षिणायन होता है और माना जाता है कि सूर्य का दक्षिणायन का समय आध्यात्मिक सिद्धियां प्राप्त करने के लिए फायदेमंद है। और साथ ही योग करने से लोगों की आयु भी लंबी होती है, ऐसे कहते हैं कई लोग। और इसी को देखते हुए योगा दिवस हर साल 21 जून को मनाया जाता है, 21 जून को, ठीक है। पढ़ते रहिए, आप भी करते रहिए, ठीक है।